नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में नई नियोजन नीति का विरोध शुरू, युवा कल चलाएंगे ट्विटर कैंपेन। Jharkhand सरकार द्वारा लाई जा रही नई नियोजन नीति का विरोध शुरू हो गया है। दरअसल हाल ही में राज्य सरकार नई नियोजन नीति का प्रस्ताव लाई है। सरकार 2016 के पहले वाली नियोजन नीति लाने जा रही है, जिसमें Jharkhand से ही दसवीं और बारहवीं पास करने की अनिवार्यता नहीं होगी। वहीं भाषा संबंधी बदलाव भी इसमें किए गए हैं। हालांकि Jharkhand के अलग अलग जिलों में युवा इसका विरोध करने लगे हैं। बता दें, नई नियोजन नीति का विरोध कर रहे युवाओं का कहना है कि पहले Jharkhand राज्य के युवाओं का भविष्य और नौकरी सुरक्षित करने के लिए नियोजन नीति में कुछ शर्तें जोड़ी गई थी, जिसे अब हटाया जा रहा है। युवाओं का कहना है कि ऐसी नियोजन नीति नहीं चाहिए जिसमें Jharkhand के युवाओं को नौकरी में संरक्षण नहीं मिलता हो। बता दें कि शुक्रवार को नई नियोजन नीति के विरोध में ट्विटर कैंपेन चलेगा। Jharkhand में बारिश को लेकर 11 मार्च तक अलर्ट जारी। मौसम केंद्र Ranchi ने राज्य के कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। सुबह किए गए पूर्वानुमान के मुताबिक Ranchi के कई इलाकों में मेघ गर्जन के साथ बारिश शुरू हो गई है। मौसम विभाग के अनुसार 11 मार्च तक Ranchi और आसपास के इलाकों में मौसम का मिजाज बदला हुआ रहेगा। बता दें, Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल रहा है। मौसम विभाग ने Ranchi समेत कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। राजधानी Ranchi के साथ साथ बोकारो, देवघर, गिरिडीह, गुमला और धनबाद जिले में कुछ घंटे के अंदर ही तेज हवा, मध्यम में गर्जन और वज्रपात के साथ बारिश की चेतावनी दी गई है। मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार Ranchi के कुछ इलाकों में गरज के साथ बारिश भी शुरू हो गई है। होली मनाने रात में अपने पैतृक गांव पहुंचे सीएम Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार की रात करीब साढ़े आठ बजे होली मनाने अपनी पैतृक गांव गोला प्रखंड के नेमरा गांव पहुंचे। मुख्यमंत्री के साथ उनकी पत्नी कल्पना सोरेन, मां रूपी सोरेन और अन्य रिश्तेदार भी नेमरा आए। बता दें, उपायुक्त माधवी मिश्रा व पुलिस अधीक्षक पीयूष पांडे ने पौधा देकर मुख्यमंत्री का नेमरा में स्वागत किया। इसके बाद उनके परिजनों और गांव के लोगों ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सहित उनके परिवार का पारंपरिक रीति रिवाज लोटा पानी के साथ जोरदार तरीके से स्वागत किया है। मुख्यमंत्री सोरेन रात्रि विश्राम के बाद गुरुवार को अपने पैतृक गांव में आदिवासी समाज के लोगों के साथ बाहा पर्व में भी भाग लेंगे। इधर मुख्यमंत्री के आगमन की खुशी में उनके गांव में जश्न का माहौल है। बाहा पर्व में शामिल होने से पूर्व ग्रामीणों ने जाहेर स्थान की साफ सफाई की है। यहीं पर मुख्यमंत्री के साथ ग्रामीण पूजा में भाग लेंगे। पाहन श्यामलाल सोरेन मुख्यमंत्री को बाहा पूजा कराएंगे। बुढ़ा पहाड़ से भागे माओवादी के दो टॉप कमांडर गिरफ्तार। बुढ़ा पहाड़ से निकलकर भागे माओवादी के दो टॉप कमांडरों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए जाने की खबर है। जानकारी के मुताबिक गिरफ्तार नक्सली में माओवादी के जोनल कमांडर संजीव और कुंदन शामिल हैं। दोनों लातेहार जिले के मटलौंग के रहने वाले हैं। बता दें, दोनों की गिरफ्तारी लातेहार जिले से हुई है। संजीवन पर जहां 10 लाख का इनाम घोषित है, वहीं कुंदन 5 लाख का इनामी है।
दोनों नक्सलियों से पुलिस पूछताछ कर रही है। हालांकि पुलिस की ओर से इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की गई है। बूढ़ा पहाड़ पर ऑपरेशन ऑक्टोपस शुरू होने के बाद 25 लाख के इनामी टॉप कमांडर नवीन यादव के साथ कई बड़े माओवादी इलाके में निकल भागे थे। नवीन यादव के साथ ही संजीव और कुंदन भी इसमें शामिल थे। पूजा सिंघल ईडी कोर्ट में हाजिर। मनी लॉन्ड्रिंग केस की आरोपी निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल गुरुवार को रांची ईडी की कोर्ट के समक्ष सशरीर हाजिर हुई। ईडी कोर्ट के विशेष न्यायाधीश प्रभात शर्मा की अदालत में उन्होंने हाजिरी लगाई। मनरेगा घोटाला केस में पूजा सिंघल की ओर से डिस्चार्ज पिटीशन फाइल किया जा चुका है, जिस पर 16 मार्च को सुनवाई की तिथि निर्धारित है। बता दें, पूजा सिंघल खूंटी मनरेगा घोटाला के जरिए करोड़ों रुपए की संपत्ति अर्जित करने और इन पैसे को अलग अलग जगह निवेश करने की आरोपी हैं। बता दें कि पूजा सिंघल फिलहाल प्रोविजनल बेल पर हैं। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कई शर्तों के साथ दो महीने की जमानत दी है। गढ़वा में नहीं थमा हंगामा, बाजार बंद। गढ़वा में होली के दिन हुए हंगामे का असर गुरुवार को भी दिख रहा है। घटना के विरोध में कांडी बाजार बंद है। आक्रोशित लोग सड़कों पर टायर जलाकर हंगामा कर रहे हैं। वहीं बाजार बंद है, सड़क जाम है। बता दें, प्रखंड मुख्यालय कांडी व जिला मुख्यालय के साथ साथ रांची, डेहरी, बंसीधर नगर, मझियाव, मोहम्मदगंज आदि जगहों के लिए जाने वाली एक भी गाड़ी नहीं चल रही है। सैकड़ों की संख्या में लोग सड़कों पर हंगामा कर रहे हैं। गढ़वा जिला के कांडी में बुधवार देर रात होली का जुलूस निकाला गया था। जुलूस में बज रहे डीजे का पुलिस ने विरोध किया और बंद करा दिया। साथ ही मौके पर मौजूद युवक मिथिलेश कुमार की पिटाई भी कर दी है, जिससे युवक के शरीर के कई हिस्से में चोट आई। घायल युवक को एम्बुलेंस की मदद से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया है। नक्सली हमले में घायल सीआरपीएफ के चार जवानों को मिलेगा मुआवजा। सरायकेला खरसावां जिला के राय सिंदरी बोरूटोला जंगल में नक्सली हमले में घायल हुए चार सीआरपीएफ जवानों को मुआवजा मिलेगा। इस संबंध में गृह विभाग ने स्वीकृति दे दी है। बता दें, जिन जवानों को मुआवजा मिलेगा उनमें कुलजीत सिंह को साढ़े तीन लाख, कलेश्वर उरांव को साढ़े तीन लाख, सतीश कुमार को साढ़े तीन लाख और रंजीत कुमार को तीन लाख का मुआवजा मिलेगा। सरायकेला खरसावां मुख्यालय से करीब बत्तीस किलोमीटर दूर कुचाई व खरसावां की सीमा पर स्थित राय सिंदरी बुरुटोला जंगल में नक्सलियों ने सर्च ऑपरेशन के दौरान कोबरा बटालियन और Jharkhand जगुआर के जवानों पर हमला कर दिया था। Jharkhand में पेट्रोल डीजल की दर में कटौती। पेट्रोलियम कंपनियों ने Jharkhand में पेट्रोल और डीजल की नई कीमतें जारी कर दी है। दोनों कीमतों में थोड़ी कमी आई है। एक लीटर पेट्रोल की कीमत में ग्यारह पैसे की गिरावट आई है। वहीं डीजल में भी नौ पैसे की कमी आई है। शुक्रवार को पेट्रोल की कीमत राज्य में सौ रुपया इक्कीस पैसे, वहीं डीजल की दर पंचानवे रुपये है।
सब्जियों के दाम में आया उछाल। इस वर्ष की होली में सब्जियों के दाम में खासा बढ़ोतरी देखने को मिली है। सब्जी व्यवसायियों का कहना है कि जिस प्रकार से होली के दौरान राजधानी रांची सहित राज्य के विभिन्न जिलों में बर्ड फ्लू डिटेक्ट किए गए हैं, ऐसे में आम लोग नॉनवेज की जगह सब्जियों की खरीदारी ज़्यादा कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा उन सब्जियों के दाम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है जो सब्जी बाजार में नई नई आती है। बता दें, कद्दू, कटहल, झींगा, भिंडी, परवल के दाम बाजार में आसमान छू रही है। सब्जी विक्रेताओं ने बताया है कि जो भी सब्जियां बाजार में नई आती है उन सब्जियों के प्रति लोगों का चाव ज़्यादा है। हालांकि जो सब्जी पूर्व से ही बाजार में बिक रहे थे उन सब्जियों के दाम काफ़ी कम हुए हैं। Ranchi के शौर्य की हत्या के आरोपी को पुलिस ने कोडरमा से किया गिरफ्तार। Ranchi जिले के बरियातू थाना क्षेत्र के एदलहातू निवासी आठ वर्षीय मासूम शौर्य की निर्मम हत्या के आरोपी को Ranchi पुलिस ने मंगलवार देर रात कोडरमा के जयनगर रोड से गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के अनुसार पकड़ा गया आरोपी संजू पांडा ने मासूम शौर्य को अगवा करने के एक घंटे बाद ही मार डाला था। शौर्य एदलहातू के आराधना गली का रहने वाला था। संजू पाड़ा शौर्य के घर में किराएदार रह चुका था। पुलिस के अनुसार संजू कुमार पांडा हजारीबाग का रहने वाला है। कोडरमा जिले में उसका ससुराल बताया जा रहा है। तमिलनाडु मामले में युवक गिरफ्तार। तमिलनाडु पुलिस ने मंगलवार को Jharkhand के एक प्रवासी कर्मचारी को गिरफ्तार किया है। साथ ही बताया है कि इन लोगों ने पब्लिसिटी हासिल करने और स्थानीय लोगों द्वारा पिटाई किए जाने का झूठा दावा करके प्रवासी श्रमिकों के बीच अशांति पैदा करने के लिए एक वीडियो बनाया। उन्होंने बताया है कि प्रवासी मजदूर की पहचान मनोज यादव के रूप में हुई है और उसके दोस्तों ने उसका एक वीडियो जारी कर तमिलनाडु और Jharkhand की राज्य सरकारों से उनके मूल स्थान पर लौटाने का मदद करने का अनुरोध किया। तमिलनाडु पुलिस ने एक ट्वीट में कहा है, तांबरम सिटी पुलिस ने इसकी जांच की और पता चला यह वीडियो मनोज यादव द्वारा लोकप्रियता हासिल करने और प्रवासी श्रमिकों के बीच अशांति पैदा करने के लिए बनाया गया था। गुमला के सिसई में वज्रपात से मौत। गुमला के सिसई थाना क्षेत्र में वज्रपात से एक व्यक्ति की मौत की सूचना है। मृतक का नाम घनश्याम उरांव पचपन वर्षीय के रूप में बताया जा रहा है। वह सिसई थाना क्षेत्र के नगर चडरी टोली गांव का निवासी था। गुमला के सिसई थाना क्षेत्र में वज्रपात से एक व्यक्ति की मौत की सूचना है। मृतक का नाम घनश्याम उरांव पचपन वर्षीय बताया जा रहा है। वह सिसई थाना क्षेत्र के नगरी चडरी टोली गांव का निवासी था। बकरी चराने के लिए घर से निकले घनश्याम की वही मौत हो गई। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है। लोहरदगा के कुडू में प्रतिबंधित मांस के साथ गिरफ्तार। लोहरदगा के कुडू में प्रतिबंधित मांस के साथ गिरफ्तार एक शख्स को पुलिस ने आज जेल भेज दिया है। उसे कुडू थाना क्षेत्र के रोचो गांव से प्रतिबंधित मांस के साथ ग्रामीणों ने पकड़कर पुलिस के हवाले किया था। जांच के बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर गुरुवार को जेल भेज दिया है। उधर पशुपालन विभाग की ओर से प्रतिबंधित मांस की जांच की जा रही है। थाना प्रभारी विश्वजीत कुमार सिंह ने बताया है कि पुलिस को सूचना मिली थी कि होली के दिन 8 मार्च को रोचो गांव में प्रतिबंधित मांस बेचने के लिए कुछ लोग पहुंचे हुए हैं।
कोलकाता से Ranchi आ रहे यात्री बस में हार्ट अटैक से मौत। कोलकाता से Ranchi आ रही यात्री बस में सफर कर रहे एक यात्री की बस में ही गिरने की वजह से मौत हो गई। मृतक की पहचान खूंटी के रहने वाले इकहत्तर वर्षीय रतन टोपनो के रूप में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार इकहत्तर वर्षीय बुजुर्ग रतन टोपनो जो खूंटी के कर्रा इलाके के रहने वाले हैं, वे किसी काम से कोलकाता गए हुए थे। होली वाले दिन ही वे अर्जू बस जो कोलकाता से Ranchi के बीच चलती है उस पर सवार होकर लौट रहे थे। राज्यपाल ने राजभवन में खेली होली। Jharkhand में होली की हुड़दंग जारी है। साथ ही राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी को होली का शुभकामनाएं दी है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने भी राजभवन में होली खेला और ट्वीट के जरिए तस्वीर साझा करते हुए होली की बधाई दी। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करते हुए लिखा, मैं सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। साथ ही उन्होंने राजभवन में होली खेलने की तस्वीर भी शेयर की है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.